मुलिटन के शुरुआत करते हैं एक बेहत दिल दहला देने वाली खबर से वो दर्द से बेहाल थी लेकिन चिला कर रो भी नहीं सकती थी यहां तक कि उसे सांस लेने में मुश्किल हो रही थी मुंबई के एक अस्पताल में 17 दिन की इस बच्ची का जब एक्सरे हुआ तो डॉक्टर भी चौक पड़े बच्ची के गले फशी थी उसके गले की बराबर के लंबाई के कीकी यह है तांचली, उम्र है 17 दिन यकिन करेंगे आप इस 17 दिन की बच्ची के गले में पसी थी लोही कीकित इन तस्वीरों को एक बार पिर देखे कैसे कले के बीच अठकी हुई है लोही कीकित सोचे कैसे कि जबने का दर्द सह रही होगी यह बच्ची कैसे हर सांस के लिए तडप रही होगी यह ननी सी चान 17 दिन की बच्ची ऐसा भी नहीं कि खेलते खेलते कोई चीज उठा ले और ऐसा भी नहीं कि अगर कोई जान बूच कर फिल जा ले तो चुप चिला कर किसी को बता सके 19 फरवरी की राद जब इसे अस्पताल लाया गया तो वो दर्द से बेहाल थी भूप से बेहाल थी और एक एक सांस के लिए मोहताश थी प्रांजली के एक्सरे से पता चला कि बच्ची के गले में कील फसी हुई है लायर अस्पताल के डॉक्टर के लिए बड़ी चुनौती थी बच्ची को चोट पहुँचाए बिना कील को बाहर निकालना डॉक्टरों ने नवजात प्रांजली की हालत को पहले इस्थिर किया गले में फसी कील को निकालने के लिए उन्होंने पहले पेट की तरफ धकेला और फिर पेट की सर्जली कर कील को बाहर निकाला गया छे डॉक्टरों की टीम ने ऑप्रेशन किया और धाई घंटे बाद वो कील को निकालने में काम्याब रहे कहना गलत नहीं होगा कि प्रांजली का ये दूसरा जन हुआ है डॉक्टरों के मुताबिक जिस तरहें प्रांजली को सांस लेने में मुश्किल आ रही थी जरा सी दे जानलेवा साबित हो सकती थी प्रांजली अब खत्रे से बाहर है लेकिन अभी उसे इस सीहत के लिए लंबा संखर्श करना है 17 दिन की मासूम को आखिर कोई क्यू मारना चाहेगा वो बच्ची जिसने अभी तक मा कहना भी नहीं सीखा उसकी दुश्मनी किस से हो सकती है इन सभी सवालों ने सब को हैरोप में डाल कर रह दिया है सिलाल कुलिस के पास एक बड़ी चुनौती उस व्यक्ति को ढूडने की जिसने ये जगन ने काम किया है पांकर चुपादियाए मुंबाई आज तक